नमस्ते फ्रेंड्स, राधे राधे, स्वागत है आप सबका मेरे न्यू ब्लॉग RS.vlogs में। चलिए आपको नींबू का अचार में बनाना बताऊंगी, वो भी दो तरीके से। मैंने पांच नींबू इसको सब खड़ा खड़ा ले लिया है और सात से आठ नींबू मैंने इसको धो के थोड़ी देर धूप में रखा था, ये सूख गया है और उसको मैंने चार भागों में काट लिया इस तरीके से। मैंने ले लिया है एक चम्मच काली मिर्च, डेढ़ चम्मच करीब जीरा, इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच की नमक, दो चम्मच नमक। इसको बिल्कुल दरदरा पीस लिया है मैंने। चलिए हम अचार बनाते हैं। ये जो कटा हुआ नींबू पहले हम इसका बनाएंगे। मैंने डाल दिया है एक से डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो न भी डालें। और ये बहुत बिना तेल के बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नींबू का अचार बन के तैयार होता है। मैंने डाल दिया एक चम्मच काला नमक। प्लीज़ दोस्तों, आप सबको मेरा वीडियो पसंद है please like share and subscribe करना। मैं बहुत मेहनत करती हूँ, प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट करना। ये देख सकते हैं मैंने जो जीरा काली मिर्च पीस के रखी थी वो भी डाल दिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दोस्तों मैं एक हाथ से वीडियो शूट करती हूँ, एक हाथ से रेसिपी बनाती हूँ। प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। देख सकते हैं इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। नींबू नमक आप टेस्ट करके अगर कम लगे तो फिर से डाल सकते हैं। अब मैं इसे एक कंटेनर में भर लूँगी। कंटेनर डिब्बा जो भी हो आपके पास उसमें भर लेंगे। ये देख सकते हैं देखने में ही कितना ही टेस्टी लग रहा है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी, बहुत ही अच्छी आ रही है। चलो हम दूसरा अचार बनाएंगे। मैंने चम्मच डाल दिया है नमक। इसमें चार नींबू थे, जो चार ही नींबू आ रहे हैं इसमें। मैंने चारों नींबू डाल दूँगी, फिर ऊपर से एक चम्मच नमक डाल दूँगी। इसको हम पंद्रह से बीस दिन तक धूप में रखेंगे तब ये खाने लायक होगा। जो कटा हुआ नींबू का अचार है वो आप दो तीन दिन धूप में रख के वो खाने लायक हो जाएगा। प्लीज़ दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर नमक से अच्छे से मिला देना। बाय दोस्तों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो।